Assalamu alaikum, welcome to ambitious robotics and IT solutions, this is me your instructor Naila Atapati Office Management के आज की 22nd lecture में आप सब को खुशाम दीद आज की इस lecture में हम MS Excel ने अंदर pay salary sheets हम बनाएंगे salary sheet बनाएंगे के आपी gross pay क्या है उसमें deduction कैसे हो नहीं है तो हम आज की इस lecture में इसको देखेंगे मैंने ये छोटा सा एक वो बनाया हुआ है जिसमें मेरा जो पहला आपका sell है वो gross pay है फिर अगला reduction पहली reduction पहली कटोती दूसरी कटोती फिर ये दोनों कटोतियों का एक मजबूवा total reduction फिर net salary अब होना क्या है gross pay मेरी है 10,000 ठीक है मेरी पहली कटोती हो गई आपकी हजार हो गए दूसरी कटोती हो गई 2000 अब मैं क्या करूंगी कि total कटोती को count करूंगी कि मेरी असल पहले तो हुई 1000 दूसरी 2000 तो total कटोती थी वो मेरी कितनी हुई इस cell को plus कर दूंगी इस cell के साथ ये मेरी total कटोती देगी देखो 1000 जमाद 2000 कितने हो गए 3000 नेट सेलरी क्या होती है कि जो actual salary है यानि आपकी जो कटोती है वो निकाल कर जो salary बच जाती है उसको हम कहते है net salary वो क्या है कि आप एक काम करेंगे gross पे उसमें से minus कर देंगे total deduction को कितनी है 3000 एंटल करेंगे ये total salary आजाए कितनी हो जाएगी 7000 हो जाएगी इसी तरह weekly salary निकालनी है weekly में क्या होता है कि जो net salary ये एक महीने की है एक महीने में कितने हफते होंगे 4 आप इसको आप divide कर देंगे 4 पे तो ये आपको एक वी किया जाएगी डेली में क्या होगा कि ये जो net salary है इसको एक मंत में जितने भी आपके days होंगे 29 है 30 है 31 है up to you जो भी आपको मंत में काम करें अपर्स करें 30 है तो मैं divide करूँगे एक दिन की इतनी हो जाएगी annual करनी है तो आपकी next salary को आप multiply करेंगे 12 से ठीक है आप मैं चाहती हूँ मेरी अपनी मर्जी से यहां आ जाए कि मैं जितने भी number of month की चाहती हूँ उतनी ही आ जाए तो मैं एक काम करूँगी कि जो आपकी next salary है इसको आप multiply करेंगे इस cell से ठीक है वो वही दिखाएगा अब मैं यहां पर आके 8 करूँगी तो देखेगा यहां 8 month की दिखा देगा अगर मैं 78 करूँगी 78 month की 2 month की कहूँगी 2 month की 1 month की कहूँगी यह देखेगे एक month की 7000 अगेन देख लीजिएगा इसको repeat करके क्या करना है equal next salary multiply by यह एंटिल कर दे और आपको जितने month की चाहिए होगी आप यहां type करेंगे उत्रे month की वो दिखा देगा कि अच्छा अब आप इसको करेंगे क्या आपने जहां जहां formula apply किया उसको कर दे यह इस तरह से थीकिष्ये मैंने कर दिया nag ट्यकुए और मैंने यहां इसको भी कर दियाüt और इसको भी कर दिया जितने आपने number of employees का data निकालना है इसको drag करते हुँ आचा एक और column मैं भूल गई हूँ आप लोग ने लगा देना यहाँ पे name का जिस भी बंदे का आप देने साहिए वहाँ नहीं भी थे है नायला की salary थी आप दूसरा हम करते हैं मैं खान की उसकी बारा हजार पे थी आदे है मैं टाइप करते जा रही हूं और उसकी जो salary की बाकी amount से वह बंदी जा रही है वह बंदी जा रही हूँ दो सो तीन सो यह देखे और अब मैं जितने number of months का मैं डालूंगी वह उतने number की हम पे दिखा देखे लिए इसको एकल नट सेलरी मुल्टिप्लाइब इस चीक हो गया इसी दर हाँ सोन अप डाटा राते जाए और अपने इंपलाइस की salary निकालते जाएंगे आज के लिए इतना काफी आपने ये मैंने एक मंद की बनाई है आपने बारा मंद की वरा नहीं है चीक है आज के लिए इतना काफी इंशाला अगलेक्शन बुलकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिस